हरियाणा से जुड़ी खबरों की तह तक जाने के लिए सब्सक्राइब करें Khabar Tahalka, बेल आइकन को प्रेस करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें।
बीजेपी पार्टी भाई रमेश महीपुर, भाई रमेश महीपुर,
रमेश महीपुर।
किसको विधायक के देखना चाहते हैं?
रमेश महीपुर जी।
बढ़िया अच्छा माहौल रहेगा जी, एक तरफा माहौल रहेगा। बहुत बढ़िया आदमी है और ठीक काम जो मरे खरे में सभी के आगे बढ़िया युवा युवा नेता है और हर एक बुजुर्ग को शर्म आगे रहे जी।
की जीत निश्चित है और बेहद बढ़िया इंसान है।
की जीत पक्की है जी, युवा नेता है, काम करता है, बगैर कोई सीट के भी काम किए हैं।
आपका क्या कहना है?
रमेश महिपाल बनना चाहिए जी, अच्छा आदमी है।
रमेश महीपुर।
इसका हाल इसने भाई साहब ने करवा दिया। अरे ये बने पाछे तो परमानेंट करा देगा जी, यही कराने लग रहा था। ये तो बारह बारह एक एक बजे हम पानी नहीं देखते, यो देखना वाड़। इसने पार्टी टिकट नहीं देती ना, ये आजाद खड़ा हो जाए तब भी जीता है जी। अगर टिकट दे देते हरियाणा में सबसे बड़ी जीत होगी तो हल्का खर खोद देगी होगी भाई रमेश महीपुर की।
रुख कब और कहाँ बदल जाए पता ही नहीं चलता। आखिर जनता है, जनार्दन है, सब जानती है कब किसका तख्ता पलट दे। जी हाँ, नमस्कार, मैं पारुल त्यागी स्वागत करती हूँ आपका Khabar Tahalka में। और आज हम मौजूद हैं खरखोदा हलके के गांव में। तो जनता से जानते हैं इस बार आखिर वे किसको विधायक के रूप में चुनना चाहते हैं। सभी राजनेताओं ने अपनी कमर कस ली है, तो जनता से जानिए कि उनकी पसंद कौन है। तो आप मौजमनगर से हैं, तो विधायक के रूप में किसे चुनना चाहते हैं?
रमेश महीपुर।
रमेश महीपुर को।
ये युवा है और गांव सामाजिक कामों में बढ़ चढ़ कर भाग लेता है। और जो हमारे आठ नंबर ड्रेन है ना, इसमें जब भी जाते हैं तब भी पानी खुलवा देता है इसमें। हम इसी पे जीवित हैं, आठ नंबर ड्रेन के पानी पर।
तो पानी का जो बताया आपने वो रमेश मोहाना ने किया है?
हाँ, रमेश रमेश महीपुर जो भाजपा का युवा लीडर, युवा नेता है।
किसको विधायक के देखना चाहते हैं?
रमेश महीपुर जी।
उनको क्यों?
ये युवा है जी, मिलनसार है, हमारे बीच में रहता है और भाजपा की टिकट निकाल सकता है, यही निकाल सकता है, एक तरफा माहौल है।
तो अगर इनको टिकट मिल जाती है भाजपा की तरफ से तो क्या लगता है कि खरखोदा के लोगों इनका एक तरफा?
ये हरियाणा की सबसे बड़ी जीत होगी जी अगर इसको टिकट मिलती है तो। नहीं तो ये तो एरिया दस साल से तो कांग्रेस का एमएलए जी, अगर कांग्रेस के गुड़ को तोड़ सकता है तो यही तोड़ सकता है।
रमेश महीपुर को लेकर क्या कहना है? आखिर इनको अगर बीजेपी टिकट दे देती है तो इनको चुनाव के लिए क्या है, क्या सहयोग आपका?
बढ़िया अच्छा माहौल रहेगा जी, एक तरफा माहौल रहेगा। बहुत बढ़िया आदमी है और ठीक काम जो मरे खरे में सभी के आगे बढ़िया युवा युवा नेता है और हर एक बुजुर्ग को शर्म आगे रहे जी।
और बात करें अगर कांग्रेस की, तो कांग्रेस में अगर कोई आता भी है यहाँ पे तो क्या कहना, वोट देंगे या नहीं?
ना जी का कोई जनाधार नहीं जी यहाँ पे।
लेकर क्या कहना है, आखिर जीत पक्की?
उसकी जीत निश्चित है और बेहद बढ़िया इंसान है। और इस हलके में पीछे दस साल से कांग्रेस की वोट हम दे चुके हैं। हमारा वहाँ कोई शक्तिशाली प्रदर्शन नहीं हुआ, ना हमारे को कोई मतलब ऐसा महसूस होया अगर हमारी कोई मदद करी है। जो उन्होंने कराया झज्जर में कराया है, रोहतक में कराया, यहाँ कुछ नहीं कराया। अगर इसको टिकट मिलता है, इसकी जीत निश्चित है और बीजेपी का बहुत भारी दौर चल रहा है।
रमेश महिपाल में ऐसी क्या खास बात है कि जिसे भी देखे भाई सब रम-, रमेश महिपाल को?
ये युवा बच्चा है, इसका अच्छा मिलनसार है, मिलने जुलने वाला है और सबके सहयोग के साथ चलता है।
तो रमेश महिपाल को, को लेकर क्या कहना है कि टिकट मिलती है तो इनकी जीत पक्की?
इनकी जीत पक्की है जी, युवा नेता है, काम करता है, बगैर कोई सीट के भी काम किए हैं, लोगों के साथ बैठता है, घर घर जाता है, जीने में मरने में शादी में। और हम ज़्यादातर डिपेंड इस आठ नंबर ड्रेन के पीछे हैं। आठ नंबर ड्रेन में भी दो तीन बार पानी उन्हीं ने छुटवाया। जब धान की फसल सूख रही थी उस टाइम हम उनके पास गए और हमारे साथ गया और जाके पानी छुटवाया और हमारी फसल बचाई।
कांग्रेस की बात करें, कांग्रेस को यहाँ रोहतक सोनीपत का गढ़ माना जाता है, तो उनको लेकर क्या कहना है, क्या उनको कोई चांस वगैरह नहीं?
नहीं जी, वो पाँच साल हो गए उसको एमएलए बने हुए। जयवीर वाल्मीकि को आज तक तो गाँव के दर्शन नहीं हुए हैं एमएलए बनने के बाद, कभी आया ही नहीं है गाँव में। एक बार ये लोकसभा के चुनाव में ज़रूर आया था वोट मांगने के लिए, उससे पहले आया ना, अब आया ना।
तो जो पूर्व विधायक थे यहाँ के, उन्होंने कुछ भी काम नहीं किया?
नहीं जी, पूर्व विधायक ने जो अपने टाइम पर किया था, अब तो कुछ नहीं, वो आए ही नहीं। विधायक होने के नाते भले पार्टी में नहीं है, मतलब सरकार नहीं है उनकी, फिर भी उसको चाहिए तो यहाँ गांव में आना तो चाहिए, एमएलए तो है ही है, पब्लिक में आना चाहिए, दुख सुख में साझी होना चाहिए, वो बिल्कुल नहीं आया यहाँ।
आपका क्या कहना है?
रमेश महिपाल बनना चाहिए जी, अच्छा आदमी है, हम गोरड़ी से हैं और बदरों में भी पानी छटवा देता है और सारी मिल, मिल, मिलता है।
जो पानी की समस्या है उसको रमेश महिपुर ने इस, इस समस्या को हल किया। तो ज-, जानते हैं जनता से और भी सवाल कि आखिर उनका रमेश महिपुर को लेकर क्या कहना, तो विधायक के चुनाव को लेकर क्या कहना है, किसको विधायक के रूप में देखना चाहते हैं?
ये रमेश महीपुर।
उन ऐसा उन्होंने क्या विकास कार्य किया है यहाँ पे जो आप उन्हें देखना चाहते हैं?
रमेश महीपुर जी सामाजिक बंदा है, हमारे बीच चौबीस घंटे रहता है, जि, जिस टाइम भी उसको बुलाते हैं उस टाइम आ जाता है। बहुत ही मिलनसार, बहुत ही अच्छा लड़का है।
अगर रमेश महिपुर को खरखोदा के यहाँ से भाजपा टिकट देती है तो उनकी जीत को लेकर क्या कहना है?
ए, जीत एक तरफा है जी उनकी।
मेन मुद्दा पानी का है। पानी का उसने अपने आप कह गई ये कराया था, भाई आ जाओ हम पानी छटवाएंगे, हमारे साथ गया वो।
अब पानी का समाधान करता है वो।
आगे ये कह रहा तुम्हारा पक्का पानी का करा देंगे, हमारी सरकार आ गई, हमारे को टिकट मिल गई, हम बन गए तो पक्का मोगा लगवा देंगे।
विधानसभा चुनाव को लेकर हरियाणा में किस पार्टी को देखना चाहते हैं?
हम ये भी इसको हम तो अपने हल्के से रमेश महिपुर को देखना चाहते हैं।
उनको क्यों?
वो बढ़िया आदमी है जी, बढ़िया काम कर रहा, सामूहिक काम बढ़िया काम करेगा, किसी भी पार्टी से आओ।
ऐसा उन्होंने क्या विकास कार्य करवाया है यहाँ?
हमारी सबसे पहले तो पानी की समस्या का समाधान किया आठ नंबर ड्रेन में, और यही उम्मीद है इससे आगे भी।
जैसे हमने यहाँ सबसे बात करी है, पानी का मुद्दा जो है वो सबसे अहम मुद्दा है, तो उस पानी के मुद्दे को लेकर क्या कहना है आपका?
जी हम पहले ये दीपेंद्र छटवा दिया था पानी, दीपेंद्र के बाद ये सरकार आ गई, पानी किसी को नहीं। फिर हम रमेश के पास गए, ये बोला भाई हम पानी छटवाएंगे। रात में तीन चार बार हमारे यहाँ ड्रेन पे भी आए हैं, वहाँ जब चंडीगढ़ जाके इन्हें पानी तीन चार बार छटवाया, अब भी चल रहा है। जो फसल पार करवा दी हमारी इसको। अरे ये कह रहा था भाई टिकट आ गई तो भाई रमेश तेरे साथ है हम, जो इस पर तीस पैंतीस गांव लगे हैं ड्रेन पे, सब रमेश के साथ हैं। हल्के के नहीं होते हुए भी नो कहते भाई हम रिश्तेदारी है, उनमें जाके मदद करेंगे रमेश की।
मतलब वोट जो देखे तो एक तरफा है।
हाँ, वोट एक तरफा जी। ये जो गरीब जमींदार है, जमींदार पूरा इसके उसमें है, रमेश के।
आठ नंबर ड्रेन की, और इसका हल इसने भाई साहब ने करवा दिया। और ये बने पाछे तो परमानेंट करा देगा जी, यही कराने लग रहा था। ये तो बारह बारह एक एक बजे हम पानी नहीं देखते, यो देखना आवाड़ है। चंडीगढ़ तक मारा हम करा ला करते और सरकारा में रिक्वेस्ट करा रहे थे, भीख मांगे रहे थे हम पानी की। इन अपनी जेब से करा भर का अकेला लड़ी हमारी लड़ाई इसने, इस कारण हम इसके साथ हैं जी। हमने कही हम क्यों किराए पे टैक्सी लेकर जा रहे थे जी, सौ सौ रुपये इकट्ठे करा रहे थे। चंडीगढ़ कोई हमने मिल नहीं करता उस टाइम पे। ये भाई साहब दफ्तरा में भी गए हैं, अपनी जेब से किराया लाया ही ना, हमने दस बीस आदमी ना हमने भी लेके गए हैं। हमारी लड़ाई न खुद लड़ी है जी, और अब भी लड़ने लग रहे। हमारी फसल सूख रही जी, हमारे यहाँ पीने का भी पानी नहीं है। एक ये ड्रेन है जी, इस पर निर्भर हम, अगर इसमें पानी नहीं तो हमारी फसल खराब है जी। और भाई साहब ने हमारा समाधान कराया है और जी जान तंगा लाएंगे जी। अगर इसने पार्टी टिकट नहीं देती ना, ये आज़ाद खड़ा हो जाए तब भी जीता है जी। अगर टिकट दे देते हरियाणा में सबसे बड़ी जीत होगी तो हल्का खरखोदे की होगी भाई रमेश महिपुर की।
कहते हैं जल ही जीवन है, जब जल ही नहीं रहेगा तो जीवन का क्या महत्व। खरखोदा हलके के लोगों की सबसे बड़ी प्रॉब्लम पानी की। आखिर लोगों का कहना है जो इनकी समस्याओं को समझे, उनको समाधान करे, उसी नेता को ये विधायक के रूप में चुनना चाहेंगे। तो जैसे कि आपने देखा, ये थी हमारी खरखोदा हलके से ग्राउंड रिपोर्ट। हम हर पल के हर खबर को आप तक यूं ही रूबरू कराते रहेंगे। देखते रहिए Khabar Tahalka. लाइक करें, सब्सक्राइब करें। कैमरामैन जीत सिंह के साथ पारुल त्यागी, धन्यवाद।
हरियाणा से जुड़ी खबरों की तह तक जाने के लिए सब्सक्राइब करें Khabar Tahalka, बेल आइकन को प्रेस करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें।